देखो ना एक किसान की क्या दुविदा होती है छट तपकती है मगर फिर भी वो बारिश की दुआ करता है डिग्रियों के लिए पढ़ाई इतनी भी मत करना कि जिन्दगी की किताब को समझ ही न पाओ यहां जो कुछ भी होता है सब अच्छे के लिए होता है क्योंकि ईश्वर के पास हमारे लिए एक बहतर योजना होती है जिन्दगी खौईशों से भरी दिन आजमाईशों से भरा बस इसी उधिडबुन में सुभा से शाम हो जाती है लोग कहा करते हैं कि त्योहार फीके हो गए है सच तो यह है कि व्यवहार फीके हो गए है कुछ लोग घर की जिम्मेदारियों को इतना उठाते हैं कि सारी जिन्दगी मुहब्बत का नाम नहीं सुनते अगर रिष्टू के बीच फासले बेवज़ा बढ़ने लगें तो सही फैसले लेने में कभी देर मत करना तुमसे प्यार करने वाला जब तुम्हें कॉल करना बन कर दे तब भी देखना वो गुजरे लमहों का हिसाब लगाना कभी नहीं भूलेगा हम कभी कभी अंजाने में समय पर पाउं रख देते हैं इसलिए हमारी सिंदगी मूँ के बल गर जाती है